अधिकारी फेडरेशन ने अपनी लंबित मांगों को लेकर आगामी दिनों में आंदोलन की रणिती बना ली है फेडरेशन ने चरणबद आंदोलन का एलान भी कर दिया है फेडरेशन के करमचारियों ने विधान सभा के अलप कालिन सत्र में अपने सास्की दायतों के निर्वहन को देखते हुए एक सराहनी नेने लिया है जिसके अंतरगत सत्र के दोरान अधिकारी करमचारी सास की काम प्रभावित ना कर प्रदर्शन वा घिराव नहीं करेंगे फेडरेशन की गुरुआर को राजी स्तरी समिच्छा बैठग संपन हुई बैठग में कल 27 जून की प्रांत व्यापी हर्ताल की समिच्छा के साथ ही साथियों को हर्ताल को अभूत पूर्व रूप से सफल बनाने के लिए बदाई दी गई कर 36 गर करमचारी अधिकारी फेडरेशन के संयोजग सुभास मिस्रा ने बताया कि विधान सभा का अलप कालिन सत्र और अपने सास्की ताइटों के निर्वान को देखते हुए विधान सभा सत्र के दोरान प्रदर्शन घिराव को नहीं करने का नेनल लिया गया है बैठग के माध्यम से मुख्यमंत्री से संबाध हिंता की स्किति को समाप्त करके संकल्प पत्र में किये गए वादों और कर्मचारियों की जैस मांगो को अविलंब पूरा करने का आग्रह भी किया गया है ना काहू से दोस्ती और ना काहू से बैठ दूसरी बात कि जो घर बारे आपनो चले हमारे साथ कभिरा खड़े बजार में ले लुका की हाथ और जो घर बारे आपनों चले हमारे साथ ये दो बातें मैं इसलिए कह रहा हूं कि हमने अगर अपने को आंदोलन में जोका है और हमारे साथियों ने हम पर विश्वास किया है और जिस तरह से सब साथी बता रहे हैं कि लोगों में सौइस्पूर एक आंदोलन की बात है लोगों में रोज है कि हमारे वादा खिलापी किये सरकार ने साड़े चार साल हो गया इसके बाद चुना हो आ रहा है सरकार नहीं मांगा है हुए आप सबकी बात सुनी है आप जानते हैं कि बहुत सारी चीजह को बांसता है होरो कि दूसरे लोगों ने का कि कुछ लोगों कर दिया जाए पहले समय बद किया जाए समय बद करने के लिए ज्यादा लोगों कि अपने लोगों को मोटिवेट करें